नमस्कार दोस्तों आज हम बनाएंगे चीरोटा भाजी देखिए इस प्रकार की होती है हमने इसके डंठा ललक कर लिया है और पत्ति पत्तियों को दोड लिया है इसे हम अच्छी तरह से धो लेंगे और धुने के बाद हम एक उबालाने तक के इसे उबाल लेंगे देखिए मैंने पानी उबलने रग दिया था पानी में उबाला चुका है अब मैं इसमें भाजी डालका इसे उबाल लूँगी ताकि इसका कसेलापन निकल जाए यह भाजी विटामिन और कोश्टिक से भरी होती है इसमें बहुत सा आईरन होता है अब हम इसे ढखकर पकने देंगे अब हम खोल कर देखेंगे देखिए भाजी में उबाला गया है अब हम इसे निकाल लेंगे यह भाजी वात और सीत रोगों के लिए फायदे मन होती है यह भाजी आलवेदिक दवा के काम भी आती है अब हम इसे ठंडे पानी से धुल लेंगे और इसका सारा पानी निकाल लेंगे इसे अच्छी तरह से ठंडे पानी से धुल लेंगे अब हम इसका सारा पानी निकाल लेंगे इसके लिए मैंने एक बड़ा सा चन्ना लिया है अब हम कढ़ाई में दो बड़े चम्मास तेल डालेंगे और इसमें आदर छोटा चम्मास जीरा डालेंगे मैंने यहां गेस का फ्लेम लो टू मीडियम रखा है अब हम इसमें कटे हुए चार प्याज डालेंगे और इसे अच्छी तरह से बूंद लेंगे अब मैं इसमें चार कटे हुए लाल मिर्च डाल रही हूँ चाहे तो आप इसमें हरी मिर्च भी डाल सकते हैं और इसे डालकर हम इसे भी भूंद लेंगे अब इसमें कटे हुए तीन टमाटर डालेंगे अधा चमच हल्दी पाउडर अधा चमच धनिया पाउडर और स्वाथ के अनुसार नमग डालकर हम इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे और इसे भूंद लेंगे अब हम इसे ढख कर 1-2 मिनिट के लिए पकने देंगे ताकि टमाटा राच्छी तरह से पक जाए अब हम ढपकन खोल कर देखेंगे देखें टमाटर अच्छी तरह सी पखग άए हैं अब हम इसमें चमबच चला लेगे और इसमें हम भाजी डाल देंगे चिरोटा भाजी डालने के बाद अब हम इसे अच्छी तरह से मिला लेगे देखे भाजी को हम अच्छी तरह से मिला लिये हैं अब हम इसे ढख कर कम आज पर 5 मिनिट के लिए बुनने देंगे अब हम खोल कर देखेंगे देखे भाजी अच्छी तरह से पक गई है अब हम इसे 1-2 मिनिट के लिए ऐसे ही पकने देंगे देखिए भाजी अच्छी तरह से पग गई है और बनकर तयार है अब हम इसे सर्व कर लेंगे देखिए भाजी बनकर तयार है अब हम इसे धन्या डाल कर सर्व कर लेंगे यदि मेरी देशे पर आपको अच्छी लगे तो मेरे चेनल को सब्सक्राइब कीज़े धन्यवाद